Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर सेवन डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सिक्स की worksheet है, सब्जेक्ट है सोशल साइंस, सोलह अक्टूबर 2020 की worksheet है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ क्लास टीचर लिख लेंगे। टॉपिक है बच्चों स्टीरियोटाइप्स, रूढ़िबद्ध धारणाएं, ठीक है। Read the sentences given below, नीचे दिए हुए वाक्यों को पढ़ते हैं। बॉयज़ डोंट क्राई, लड़के रोते नहीं हैं। Girls are good cook, girls अच्छा खाना पकाती हैं, ठीक है। Girls should know household works not studies, girls को घर के काम करने चाहिए, पढ़ाई नहीं। People from villages can not speak good English, गांव के लोग अच्छी इंग्लिश नहीं बोल सकते। People with disability needs our extra care, जो डिसेबल पीपल होते हैं, जो विकलांगता के शिकार लोग होते हैं, उन्हें हमारी एक्स्ट्रा केयर की आवश्यकता होती है, ठीक है। आर these sentences true, क्या ये सभी सेंटेंसेस सही हैं? No, they are examples of stereotype, नहीं, ये सभी एग्जाम्पल रूढ़िबद्ध धारणाओं के उदाहरण हैं। This is the way boys and boys are, this is how girls are, ये बातें होती रहती हैं, लड़के ऐसे होते हैं, लड़की ऐसी होती हैं। These are statement we hear constantly and accept without even thinking. हम ये सभी स्टेटमेंट सुनते रहते हैं बच्चों, और हम क्या करते हैं, लगातार ऐसे सेंटेंसेस सुनकर उसी के अनुसार उसे एक्सेप्ट कर कर उसी की तरह सोचने लगते हैं। एंड वी स्टार्ट बिलीविंग, और हम विश्वास करने लग जाते हैं कि each one of us must behave accordingly, कि हमें सभी को उसी के अनुसार व्यवहार करना चाहिए। We fit all boys and all girls into an image that society creates around us. हम सभी लड़के लड़कियों को एक इमेज में देखने लगते हैं जैसा कि सोसाइटी ने, समाज ने हमारे चारों ओर उनका निर्माण किया है। When we fix people into one image we create a stereotype. जब हम किसी को एक फिक्स, जब हम किसी को एक फिक्स या एक ही इमेज में फिक्स कर देते हैं कुछ लोगों को, तो वो क्या कहलाती है, रूढ़िबद्ध धारणा कहलाती है। Stereotypes stop us from looking at each other as a unique individual with his or her own special qualities and skills that are different from others. रूढ़िबद्ध धारणा जो होती हैं वो एक व्यक्ति को एक यूनिक व्यक्तिगत रूप में उसके स्किल्ड के साथ, उसके स्पेशल गुण के साथ हमें देखने नहीं देती और हमें वो दूसरों से अलग करके उसको नहीं देख पाते हम उसे, ठीक है। They fit large number of people into one pattern और टाइम। हम सभी लोगों को ये एक बड़े लोगों की संख्या को एक ही प्रकार से देखते हैं।
एक ही पैटर्न पर। Stereotypes affect all of us, they prevent us from doing certain things. इसलिए ये पूर्वाग्रह जो है हम सभी को अफेक्ट करते हैं और ये हमें that we might want to do, बहुत सारी चीज़ें करने से रोकते हैं, ये हमें जो हम करना चाहते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर वन है, ये हमें करना है, write down some examples of stereotype seeing the following words. कुछ एग्जाम्पल्स लिखने हैं हमें स्टीरियोटाइप के इन दिए हुए शब्दों से। वन है वेस्टर्न क्लॉथ्स, इसके ऊपर हमें एक क्या लिखना है, स्टीरियोटाइप लिखना है। Western clothes have good quality, western कपड़े की क्वालिटी अच्छी होती है। सेकंड है विलेजर्स, इसके ऊपर एक स्टीरियोटाइप्स बना देते हैं। The villager don't speak good English, इसमें दिया हुआ भी worksheet में, गांव के लोग अच्छी इंग्लिश नहीं बोलते। फॉरेनर्स के ऊपर बनाना है हमें, foreigners can not be trusted, foreigners जो विदेशी हैं उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता, ये भी एक रूढ़िबद्ध धारणा है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं बच्चों। Write four stereotypes about boys and four stereotypes about girls. हमें चार रूढ़िबद्ध धारणा लड़के के बारे में और चार लड़कियों के बारे में लिखनी है, ठीक है बच्चों। तो पहले हम लड़कों के बारे में देख लेते हैं। देखिए ये जो बने हुए हैं बच्चों, इसके अंदर लिखना है आपको, ठीक है। ऐसे बनाना है आपको नोटबुक में, इसके अंदर लिखना है। मैंने यहाँ लिख दिया ताकि आपको ठीक से दिखे। बॉयज़ डोंट क्राई, लड़के रोते नहीं हैं। बॉयज़ आर ब्रेव, दूसरी ये हो गई, क्या है ये, लड़के बहादुर होते हैं। तीसरी बॉयज़ आर नॉटी, लड़के शरारती होते हैं। चौथी लिख देंगे stereotype, boys are good at sports, लड़के स्पोर्ट्स में अच्छे होते हैं, ठीक है। अब बात आई लड़कियों की, लड़कियों के बारे में लिखेंगे हम, ठीक है। देखिए लड़कियों के बारे में क्या लिखेंगे, पहला लिखेंगे girls are skilled at painting and dancing, लड़कियां पेंटिंग में और नृत्य में, ठीक है, निपुण होती हैं। दूसरा लिख देंगे गर्ल्स कुक गुड फूड, लड़कियां अच्छा खाना बनाती हैं। तीसरी रूढ़िबद्ध धारणा लिख देंगे girls should know household work not studies, लड़कियों को घर का काम सीखना चाहिए, ठीक है, ना कि पढ़ाई। चौथी रूढ़िबद्ध धारणा लिख देंगे लड़कियों के बारे में, गर्ल्स आर वीक, लड़कियां कमज़ोर होती हैं। तो ये आपको ऐसे ही ये बॉक्स से बनाने और इसके अंदर लिखना है बच्चों, ठीक है। और एक ये ऐसे लड़की का आप बनाना ज़रूरी नहीं है, बनाना चाहें ये तो ड्रॉ हो जाएगा वैसे इजीली, लेकिन आप किसी लड़की की पिक्चर यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, यहाँ बॉय की कर दीजिए, ठीक है, फिर कर लीजिए ऐसे। ओके स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.